आशा करता हूँ, आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं रना में सिद्धान दगनी होतरी, श्रडी आइक्यू पैप को बहुत बहुत सबागत है, आज हम बात करेंगे, कैलिफोर्निय जेनोसाइट के बारे में, तो बहुत कुछ जानने को मिलेगा, जेनोसाइट सीरीज का पा क्या बात है, ऐसा कैसे हो गया, अमेरिका में जेनोसाइट होते हैं, अमेरिका में हुए है जेनोसाइट, देखिए, यहाँ पे दो स्टोरी हमको देखनी है, मैं आपको बैग्राउंड समझाऊँगा, जेनोसाइट सीरीज, इसमें आपको, मतलब ये तो पता चलता ही है कि क इतनी बरबरता हुई, साथी साथ मैं पूरा बैग्राउंड बताता हूँ, तो आपको हिस्ट्री पूरी क्लियर हो जाती है, ठीक है, तो हिस्ट्री के बहुत important inputs जो आप यूज कर सकते हैं, कहीं पे भी, वो मैं आपको देता हूँ, So first of all, what we have to see, there are two stories, firstly, अमेरिका क्या है, देखो, समझो, क्रिस्टोफर कोलंबस की बयाग्राफिय मैंने रिव्यू की है, देख ले न, वासको डगामा सम्मुद्र से निकले भारत को खोजा, ठीक है, उसके बाद, सी रूट, ये जो वोईजिस हैं, ये स्टार्ट होगी, क् लैंड मास पे पहुंच गए, उल्टी दिशा में, तो वहाँ पे उनको लगा यही भारत है, है न, टोटल चार, चार वोई जिसकी थी, अगर क्रिस्टोफर को लंबस की बात करें, पासको डगमा के बाद, तो इधर पहुंच गए, वहाँ पे अमेरिका की डिस्कवरी हो गया, फिर 15th, 16th century में, पूरा कॉलोनाइजेशन शुरू होता है, अमेरिका का, ठीक है, साउथ में देखें, यह वाले एरिया में, ठीक है, अगर यह वाले एरिया की बात करें, स्पैनिश और फ्रेंच आ गए, यह उपर वाले एरिया को ब्रिटिश ने ले लिया, तेरा कॉलोनीज बना ली, ठीक है, अब हुआ क्या, 1734 में आखरी कॉलोनी बनाई थी ब्रिटिश ने, उनकी तेरा कॉलोनीज थी, ब्रिटिशर का यहाँ पर पूरा रूल था, दुनिया में जहां पे भी आपको गोरे लोग दिखेंगे ना, वो सब यूरोप के हैं, सब मेक्सिको में भी देखें, मेक्सिको और भारत का कल्चर बहुत सेम, इनफाक्ट वहां के लोग भी हमारा हुलिया और जो यहाँ पे लोग रहते हैं, उनका हुलिया बिल्कुल सेम है, वो ब्राउन है, है ना, अर आधिते भी काफी कुछ मिलते जुलती है, तो यूरोपियन सेम पे पहुँच गए, उसके बाद अमेरिका में आजादी के लड़ाई शुरू होती है, अमेरिकन रेविल्यूशन जिस पे वीडियो पूरा अविलेबल है, अमेरिका का इतियास मैंने कवर किया है, और महिपाल सर ने भी अमेरिकन रेविल्यूशन पे एक वीडियो बना अमेरिका पूरी तरीके से अजाद हो गया, और अब अमेरिका ने शुरू किया, अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है, यह तो अमेरिका की कहानी in short, दूसरी कहानी आपको मेक्सिको की समझनी है, मेक्सिको की अगर बात करें, तो दोस्तों मेक्सिको का जिए जो आप कैलि मेक्सिको के पास था मेक्सिको में भी Aztec Empire रहता था destruction of Aztec Empire पे Aztec तो उस पे मेरा पूरा separate वीडियो है American civilization थी यहाँ पे बहुत खूबसुरत मंदिर थे और कबाल के सब बिता थी मायल civilization भी यही सही आई आई अगर उसको सर्च करेंगे तो तो destruction of Aztec Empire पे मेरा पूरे separate वीडियो तो मेक्सिको में Aztec Empire और American civilization मतलब यहाँ पे indigenous लोग बहुत वक्त से रूल कर रहे थे आज भी अमेरिका में 500 जिदा ट्राइप्स मिलेंगी ठीक है लेकिन 1596 में आये Hernandez Cortez इस्पेन के और इस्पेन ने मेक्सिको पे अपना पूरा दबदबा बना लिया और पूरे Aztec Empire यह जो अमेरिका के नीचे ना मेक्सिको इसको खतम कर दिया और Spanish settlement यहाँ पे बन गई समझ गए यूरोप में Christianity थी आपको पते ही है Catholicism तो यूरोप में क्या था कि जब ये लोग किसी एरिया को colonize करते थे तो missionary भीजते थे इनके दो aim होते थे एक तो Christianity फैलाओ जहां जहां Christianity जा सकती है वो करो वो फैलाओ और इसमें कोई बुरी बात नहीं है धर्म का प्रसार प पोस्ट बना लो basis बना दो और जब ये हो गया तो अपने आप वो colonize हो जाएगा resources भर भर के resources यूज़ करो यही European करते थे तो Mexico Spain के एंडर में था 1821 में Mexico ने आजादी ले ली Spain से Mexico आजाद हो गया अब उसके बाद हम ये देखते हैं जब Mexico आजाद हुआ तो California और Texas वाला एरिया तो अल्रेडी इनके पास था ये जो California का एरिया है ये वाला जो आप देख रहे हैं ये Mexico के पास आगया ठीक है अब हम ये देखते हैं कि America और Mexico आपस में भिड़ गए जिसको Mexican-American War भूला जाता है 1846 से लेकर 1848 तक चला ये चीज़ आप समझें 1846 से लेकर 1848 तक दो साल तक Mexico और America के बीच में वार हुई जिसमें सबसे ज़ादा फाइदा हुआ अमेरिका को कैसे अमेरिका के पास आ गया पूरा का पूरा टेकसस और कैलिफोर्निया समझ गए कैलिफोर्निया की बात करें तो पहली आजाद फिर मेक्सिको के पास आया और कैलिफोर्निया में भी ऐसा नहीं है यहाँ पे भी आप देखेंगे तो 15th 16th century में कॉलोनीज मतलब यहाँ पे 1848 में जब मेक्सिकन और अमेरिकन वार खतम होती है तब कैलिफोर्निया पर पूरा कंट्रोल अमेरिका का हो गया अमेरिका एक्सपांड कर रहा था तो टेकसस वाला एरिया देखो जो प्रेसिडेंट थे हो समय अमेरिका के जेम्स पॉक समझ गए एक बात मेक्सिको और अमेरिका के बीच में वार हुई 1846 से लेकर 48 तक तो जेम्स पॉक टेकसस को अपने पास लेया चलिए मुझे ट्रीटी का नाम बताईए कमेंट बॉक्स में वो कौन सी ट्रीटी थी जो मेक्सिको और अमेरिका के बीच में साइन हुई थी वो मुझे आ 1850 में कैलिफोर्नियन कॉंप्रमाइज होता है और कैलिफोर्निया आ गया अमेरिका के पास समझ गए अब यहां पे बहुत बड़ी चीज होती है क्या देखो अमेरिका में बहुत सारी ट्राइप्स रहती थी ठीक है ट्राइबल कॉन्फिक्ट्स होती नहीं थी इनका अपना कल अच्छर था बहुत अच्छे लोग थे और जाधर कॉन्फिक्ट में यह लोग रहते नहीं थे समझ गए जब यूरोपियंस यहां पे यहां पे अमेरिका को अपनी कॉलोनी बनाया अमेरिका ने अजादी ली उसके बाद अमेरिका ने यह जो ट्राइबल लोक्स है न एक के ट्रीटीज साइन की जिसमें मुरा पूरा सेपरेट लेचर है अनिकोल ट्रीटीज का मतलब क्या है यह जो पूरी जमीन थी इस अल अबाट जमीन ठीक है और अमेरिका इडाट टाइम नीडेट जमीन तो उसको जमीन चाहिए थी तब ही तो एक्सपैंशन होगा न और अमेर अहां पर क्या हुआ कि जो इन्डिजीनियस लोग यहां पर ट्राइबल लोक्स यहां पर रहते थे इनसे युद्धल अब अमेरिकन जीते थे जिते थे थे तो ट्रीटी सायं करते थे संज्वाता करते थे अब उस समझोते में अमेरिका को तो बहुत कुछ मिलता था लेकिन ट्राइब को कुछ ने इनकी जमीने चीन ली जाती थी तो ऐसे धीमे धीमे करके इनकी जमीने ये चीनते गए ऐसे अमेरिका को बनाया है समझ रहे हैं तो जो बोलते हैं कि America make America great again, Donald Trump जो इतना बोलते हैं, भाई या अमेरिका को बसाया ही बाहर के लोगों ने है अमेरिका के जो खुद के लोग है, make America great again करना है, तो जू तुम्हारे हैं ट्राइप्गी उनको सबसे ज़्यधा राइटस दो, वहीं अमेरिका के मूल निवासी है, बाक 1850 आते हैं ते अमेरिका के पास आगया कैलिफोर्निया लेकिन कैलिफोर्निया में एक ऐसी चीज हो गई मेक्सिकन अमेरिकन वार जब चल रहा तो से ठीक जस्ट पहले ठीक है 1849 में ही यहां पे जेम्स एम मार्शल ने डिसकवर कर दिया सोना गोल्ड सोने की खदान डिसकवर हो गई खेल खतम खतम खेल सोना डिसकवर हो गया बताओ सोना समझने ना आपके घर के बगल में सोना डिसकवर हो जाए हर कोई लूट खसोट मच जाएगी और जब सोना डिसकवर हुआ सोना तो बहुत इंपोर्टेंट है उस समय सोना ही चलता था करिंसी तो कोई कोई स्टेबल करिंसी तो थी नहीं ठीक है डॉलर तो आया नहीं था अभी तो हम यह देखते हैं कि जब कैलिफोर्निया में सोने की डिसकवरी हुई इसको गोल्ड रज बोला जाता है यह बेसिकली 1848 से लेकर 1855 भर भर के सोना यहां से निकाला गया अब यह सोना किसका था यह रेसोर्स किसका था जो यहाँ पे ट्राइप्स रहती थी इंडिजीनियस ट्राइप्स लेकिन उनको कुछ भी नहीं दिया गया एक धिला दिया गया उपर से 3,00,00,00 अमेरिकन्स को यहाँ पे लाके रख दिया और यूरोप से भी लोग आ रहे हैं सोने के लिए चाइना से भी समुद्र से लोग आ रहे हैं समझ रहे हैं तो यहाँ पे जो इनके मूल निवासी दे उनको एक धिला मिला और जब इन्होंने विद्रो करने की कोशिश की तो इनको मारा गया काटा गया समझ रहे हैं तो यह सबसे बड़ा रीजन था इस जैनोसाइड का दा गोल्ड रश ओफ कैलिफॉर्णिया जिसके हम नाम से जानते हैं मतलब इसको हम जानते हैं कि समज रहे यह तो यह चीज थी है कहा वैसे कैलिफॉर्निया पर भी था पहले और वो भी बहुत ुच्छा नहीं था फिर अमेरिका के जब रूल आया तो वह भी बहुत अच्छा नहीं था अमेरिका ने बकायदा क्योंकि कैलिफोर्निय साउथ में आता उस साउथ में ज्यादा सिलेवरी थी तो सिलेवरी भी आपे पूरी धडलले से चल रही थी ठीक है बड़ी दिक्कत थी यहाँ पे ठीक है और जो नेटिव अमेरिकंस थे उनकी उपर तो कहर जो पूरा काम कराया जाता था वो इसी दोरान 1850 में अर्ली 1850 में कैलिफोर्निय और इंडिया इंडियंस के बीच में बार शुरू हो गी मतलब जो अमेरिका थी अमेरिका की जो आर्मी थी और जो कैलिफोर्निय के इंडिजिनेस मूल निवासी थे उनके में युद्ध शुरू हो गया यह 1880 तक चला ठीक है क कभी युद्ध हो रहाता कभी नहीं हो रहाता बतलब एक तरीके से थम थम के लड़ाई हो रही थी लेकिन यहां पर अमेरिकन आर्मी जो है इन मूल निवासी को एक आएक खतम करती जा रही थी आवाज नहीं उठा सकते 33% तक इनकी पॉपुलेशन रिडूस हो गई थी सारे रिसोर्सेज अमेरिका के पास आ गए 1864 पर सिविल वर भी हुई थी अमेरिका में आपको याद होगा 1864 में स्लेवरी के लिए estimates की अगर बात करें तो बताया जाता है कि 4500 Californian Indians को 1849 से लेकर 1870 की बीच मारा गया लेकिन कुछ estimates यह बताते हैं कि 16000 से ज़ादा Californian Indians मारे गए Indians मतलब कौन वही जो यहां के मूल निवासी है समझ गए तो यह चीज है resources के लिए यह सब कुछ हुआ अगर अभी California की बात करें दोस्तों तो इस समय California America का सबसे खुबसूरत state है अगर आप सबको देख ले तो total 50 state है United States of America ठीक है California America का सबसे खुबसूरत state है America का most populous state है California में सबसे ज़्यादा लोग रहते हैं क्यूंकि यह देख रहो ना यह area देखो पूरा beach से लगता है कल्चर कमाल का है California का इस समय का और America में सबसे ज़्यादा जो economy का contribution है वो California करता है billions and billions dollars यहाँ पर आते हैं क्योंकि tourism बहुत है resources बहुत ज़्यादा California में है ज़्यादा तर आपको headquarters California में मिलेंगे जो अमेरिका की बड़ी-बड़े institutions है समझ रहे हैं basis आपको California में मिलेंगे साथी साथ California में सबसे बड़ी चीज़ क्या है अरे Los Angeles Los Angeles याद है न Los Angeles क्या है Hollywood Los Angeles में ही तो Hollywood है तो movie industry ही California state से चलती है California के state है ठीक है शेहर नहीं है तो movie industry जो है वो यही से Los Angeles से चलती है Los Angeles बहुत ही जादा खुबसूरत है कमाल का culture है तो इस समय California जो है वो अमेरिका की economy में खुब contribute कर रहा है लेकिन इतिहास देखिए कितना काला है यहां के जो मूल निवासी है देखिए मूल निवासी यहां पे रहते ही नहीं है मतलब उनको पूरी तरीके से ख़देर दिया गया है आप कुछ सोचिए कि आपका घर है आपका खुद का घर है कल को कोई इंसान आ जाए आपके घर को आपको बाहर निकाल दे और आपके घर में रहे और खुब याशी करे खुब अच्छे से रहे और आप कोने में जाके देखो कि देखो मेरे घर में ये लोग रह रहे है पहले मैं यहां पे रहता था कैसा लगेगा आपको ऐसे ही आज इन लोगों को लगता होगा क्यूं क्यूंकि और इनकी क्या गलती इनकी कोई गलती ही नहीं है अगर tribes की आपे बात करें कि इनकी क्या गलती है यह अमेरिका में रहते थे इनकी यह बढ़िया अपना बहुत बढ़िया जीवन था इनका लेकिन इधर यूरोपिया ने जहां पर कॉलोनाईज करना शुरू किया इनको ख़देर दिया आज भी 500 से जाधा tribes है अब अमेरिका में क्योंकि modernity जाधा है democracy जाधा है तो इनके rights को इस समय काफी preserve किया जाता है लेकिन दोस्तों वही है न कि आप क्या फाइदा ये तो अमेरिका तो actually पूरा उनका है समझ गे तो ये lecture था I hope आपको पसंद आया होगा समझ में आया होगा खुश रही है पढ़ते रही देसे सिद्धान तक नहीं होतनी signing off